हेलो बच्चों, वेलकम बैक। बच्चों, क्लास 9th के स्टूडेंट जो है थोड़ा, हम्म, परेशान हो रहे हैं कि सर कौन सी बुक चल रही है कौन सी नहीं। तो बच्चों मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि नेक्स्ट ईयर जब आप टेंथ क्लास में चले जाएंगे तो आपके एन सी ई आर टी की बुक चलेगी जिसका नाम होगा एक तो फुटप्रिंट विदाउट फीट और एक होगी फर्स्ट फ्लाइट। समझ गए ना बच्चे? तो आप परेशान नहीं होइए, आप फुटप्रिंट विदाउट फीट लीजिए, उसमें हमारा चैप्टर है जैसा कि पिछली बार हमने पढ़ा था द थिप्स, थिप्स स्टोरी, और आज का हमारा चैप्टर है भोली। ठीक है, कंफ्यूज ना होइए। अगर आपके पास अभी है बुक जो भी है, जैसे रिजोल्यूशन वाली जो चल रही है टेंथ में भी, तो वो आपके नेक्स्ट ईयर नहीं चलेगी टेंथ में, तो आप ध्यान रखिए आपकी जो बुक चलती चलेगी फर्स्ट फ्लाइट और फुटप्रिंट विदाउट फीट। तो फुटप्रिंट विदाउट फीट में हमारा चैप्टर आज का भोली जो हम पढ़ रहे हैं, तो ध्यान दीजिए, अपनी बुक ले लीजिए, पेन पेंसिल वर्ड मीनिंग के लिए, और तैयार हो जाइए चैप्टर के लिए। ओके बच्चों, तो देखो बच्चों, चैप्टर हमारा चल रहा था भोली। पहले हमने पढ़ लिया था कि इसमें भोली नाम की लड़की होती है जो कि बचपन में की चोट के कारण से उसकी बुद्धि कमज़ोर हो जाती है और जो है वो बोल, जब वो बोलना शुरू करती है तो थोड़ा हकलाने लग जाती है, स्टैमरिंग करना, स्टैमर का हो जाती है, बोलना हकलाना, हकलाने लग जाती है मतलब। और जब धीरे धीरे बड़ी होती है तो पता चलता है कि रामलाल के घर में जो वो बच्ची थी उसके बाद भी बीमारी हो जाती है, चेचक के दाग उसके हो जाते हैं। जब वो दो साल की तब बीमार हो जाती थी, हो गई थी, उससे, उससे क्या हुआ, कुरूप हो गई। कहने का मतलब रामलाल के जो है चार पाँच दस सात बच्चे थे, जिस तीन बच्चों को तो पढ़ने के लिए स्कूल में भेज दिया, तीन बच्चों को और कॉलेज में भेज दिया। अब उसके चार बेटियां थीं, उनमें दो की शादी हो गई थी, मंगला, चंपा की, मंगला की और राधा की। चंपा की, चंपा जो थी वो भी सुंदर लड़की थी, उसकी शादी भी हो जाएगी, लेकिन चिंता थी उनको अपनी बेटी की। तभी क्या होता है बच्चों, इसमें गांव के अंदर जो है एक स्कूल का सेरेमनी होती है, स्कूल का ओपनिंग होता है लड़कियों के लिए। तो रामलाल जो है उसको बुलाया जाता है और तहसीलदार साहब कहते हैं रामलाल तू गाँव का बहुत ही प्रतिनिधि व्यक्ति है, सम्मानीय व्यक्ति है, तो तू क्यों ना एग्जाम्पल ऐसा दो कि तुम अपनी बेटी को स्कूल भेजो, बेटियों को, और जो है स्कूल के लिए एक उदाहरण बनो। रामलाल अपनी पत्नी को बोलता है, आके पत्नी कहती है भाई अगर अपनी बेटियां पढ़ जाएगी तो शादी कोई नहीं कर पाएगा उनसे। तो वो दिमाग लगा कहती है कि एक काम करो, अपनी जो बेटी है ना, कौन जो भोली है, उसकी शादी हो नहीं पाएगी, तो मैं कहो उसको ही जो है, वहाँ पर स्कूल में भेज दो। तो स्कूल के लिए तैयार करते तैयार हो जाते, ठीक है भोली को हम भेज देंगे। और भोली को तैयार करके जब ले रहा तो भोली सोचती है भैया आज मुझे जो है ये हाँ, लेकर के जा रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि पिछली बार अपनी गाय को ले गए थे, है ना, लक्ष्मी गाय था उसका नाम, गाय का नाम लक्ष्मी था, तो ले गए थे तो उसको बेच करके आ गए, तो कहीं मुझे तो बेच नहीं जा रहे हैं। तो ये बात उसके कन्फ्यूजन था। लेकिन जब रामलाल ने उसको पत्नी को कहा कि भाई स्कूल लेके जा रहा हूँ, उसको नए कपड़े पहना दो अच्छे, भोले खुद के पास खुद के कपड़े थे नहीं उसके पास, ठीक है ना, तो खुद के कपड़े नहीं थे तो अपनी बहनों के कपड़े पहनते थे, तो वो समझ गई आज नए कपड़े पहना रहे, नहला धुला के लेके जा रहे, तो मतलब कुछ अच्छा उसके साथ, कुछ अच्छी जगह ही उसको ले जाया जा रहा है।
फिर वहाँ जब SCHOOL जाते थे टीचर्स को देखते हैं, टीचर को बोल हैंड हैंड ओवर कर देते हैं, भाई तुम संभालो अपनी ये बच्ची जो है मेरी। वहाँ जाके वो अपनी सहेली सहेलियों को देखती है, देखकर माहौल वहाँ का, तो वहाँ पर चित्र भी देखो, बहुत सारे चित्र देखो, घोड़े का चित्र देखती है, वहाँ पर गाय का चित्र, तोते का चित्र, वहाँ पर बकरी का चित्र देख के वो खुश हो जाती है। और तभी उसके बगल में जो है टीचर आगे खड़ी होती, तब होते उसके बाद में क्या होता है यहाँ से देखते हैं। तो ध्यान दीजिए बच्चों, अच्छे से जो है चैप्टर को कवर कर रहे हैं, बहुत अच्छा चैप्टर है और दो या तीन पार्ट में हम इसको कवर करेंगे। What's your name little one, बोलता बच्ची तुम्हारा नाम क्या है? तो वो हकलाती ब भो भो। She could stammer no further than that, मतलब आगे नहीं बोल पाए और स्टेमर यानी हकलाने लग गई। Then she began to cry, फिर रोने लगी। And tear flowed from her eye, उसकी आँख से आँसू आने लगे। इन अ हेल्पलेस फ्लड, मतलब हेल्पलेस फ्लड का मतलब जैसे बहुत तेज गति से आँसू आने लगे। She kept her hand down and sat and as she sat in her in the corner, और कोने में बैठ गई और जो है घुटनों के बल में अपना सिर दे लिया उसने, मतलब सिकुड़ कर बैठ गई। Not daring to look up at the girls, लड़कियों की तरफ देखने की हिम्मत नहीं हो पाई। Who she knew were still laughing at her, उनकी तरफ जो उसको देख करके हंस रही थी उन लड़कियों की तरफ। When the school bell rang, जब SCHOOL की घंटी बजी, all the girls scurried out of the school, of the school room, school classroom, classroom की तरफ सभी लड़कियाँ चल दी। But Bholi dare not leave the corner, मतलब SCHOOL से क्लासरूम से बाहर निकलने लग गई तो, लेकिन भोली की हिम्मत नहीं हुई कोने में से उठने की। हर हेड स्टिल लोड, अभी भी अपना सिर झुकाए बैठी थी। शी केप्ट ऑन सॉबिंग, और सिसकियाँ भर रही भर रही थी, यानी कि रो रही थी। Bholi, the teacher's voice was so soft and soothing, अब टीचर की आवाज़ आई, बहुत ही कोमल, बहुत ही प्यारी आवाज़ आई। वो बोल रही है भोली को। In all her life she had never been heard like that, ऐसा कभी उसने सुना ही नहीं था। इस पर कॉल्ड, इस प्रकार से उसको कभी बुलाया नहीं गया था, कॉल्ड बुलाया नहीं गया था। In touch with heart, it touch with her heart, ये बात उसके हृदय को छू गई। Get up said the teacher, teacher ने कहा उठो। It was not a command, just a friendly suggestion, ये कोई आदेश नहीं है, एक मित्रवत बात बता रही हूँ। भोली गॉट अप, भोली उठी। Now tell me your name, अब एक काम करो तुम अपना नाम बताओ मुझे, तुम कौन हो, ठीक है ना। मतलब टीचर ने उसको एग्रेसिव करी, उकसा रही है उसको, मतलब कुछ कहने के, कुछ करने के लिए भाई कुछ बोल पाए वो। तो देखो sweat broke out over her whole body, broke out हो गए मतलब पसीना ही पसीना हो गया उसके पूरे शरीर में। Would her stammering tongue again disgrace her, कह रही है कि वो उसकी जो हकलाने वाली जीभ है फिर से उसका अपमान करेगी। For the sake of this kind woman, लेकिन उस महिला के लिए जो टीचर थी ना, जिस प्रकार दया दिखा रही थी, उसके लिए वो बोलेगी। She decided to make an effort, उसने कोशिश की बोलने की। She had such a soothing voice, क्योंकि उसकी आवाज़ को बहुत प्यारी लगी थी, अपनापन लगा था। She would not laugh at her, क्योंकि वो उसको देख करके हंसेगी नहीं। तो देखो वो अब भोली जो है बोलना स्टार्ट करेगी।
और थोड़ा हकलाएगी। शी बिगन टू स्टेमर, और उसने हकलाना शुरू कर दिया। Well done, well done, teacher बोल रही है देखो। द टीचर एंकरेज, टीचर ने उसको एंकरेज किया, साहस बांधा उसमें। कम ऑन नाउ, बोलो, the full name, full name, तो ब ब बो वो बोली, और उसने ऐसे करते हुए बोल दिया। At last she was able to say it, वह ऐसा बोल पाई। फेल्ट रिलीव्ड, और बहुत ही आसान अपने आप में महसूस किया आराम। As if she was a great achievement, जैसे उसने इट वॉज ग्रेट अचीवमेंट, उसने ग्रेट अचीवमेंट हासिल कर ली हूँ। वेल डन, बहुत अच्छा। Teacher patted her affectionately and said, उसको बड़े दया से, उसे प्यार से जो है उसकी पीठ थपथपाते हुए बोली, put the fear out of your heart, अपने हृदय से डर को निकाल दो। You will be able to speak like everyone else, तुम भी औरों की तरह बोल पाओगी। देखो ऐसा होता है ना। अब देखो, Bholi looked up as if to ask really, Bholi ऐसे देखने लगी जैसे कि वास्तव में वो कह कुछ पूछना चाह रही थी। Yes yes it will be very easy, ये तो बहुत आसान है। You just come to school yes every day, तुम रोजाना स्कूल आओ। Will you come, आओगी? भोली नोडेड, भोली ने गर्दन हिला दी। नो से इट लाउड, नहीं, वह ऐसा जोर से बोली। ये ये yes. And Bholi herself was astonished, Bholi बहुत खुश थी। That she had been able to say it, कि वो ऐसा ये कहने योग्य बनी। Didn't tell you, now take this book. Didn't I tell you, नहीं क्या ऐसा नहीं है। I take this book, now take this book, अब ये किताबें, किताब ले लो। अब देखो क्या होता है। The book was full of nice picture, किताब में बहुत सारे चित्र थे। The picture were in colour, सब में अलग अलग रंग था। Dog, goat, cat, goat, horse, parrot, tiger, cow, just like Lakshmi. गाय तो उनकी लक्ष्मी जैसी ही थी, है ना। And with every picture was a word in a black letter, उस हर एक चित्र के पास क्या था, ब्लैक लेटर यानी काले काले अल्फाबेट अक्षर लिखे हुए थे। अब देखो क्या होता है, समय निकलता जाएगा। इन इन वन मंथ, एक महीने में, you will be able to read this book, तुम ये किताब पढ़ने योग्य बन जाओगी। Then I will give you the big one, bigger one, bigger book, कि मैं तुझे इससे ही बड़ी किताब दूंगी, टीचर बोल रही है। Then I still bigger one, उसके बाद और बड़ी। In time you will be more learn, फिर तुम बहुत कुछ सीख जाओगी। Than everyone else in the village, गांव में औरों की तरह तुम भी समझदार बन जाओगी। Then no one will ever be able to laugh at you, किसी में हिम्मत नहीं होगी तुम्हें देख करके हंसने की, क्योंकि तुम्हें हंसे देख करके। People will listen to you, लोग तुम्हें सुनेंगे विद रेस्पेक्ट, बड़े ध्यान से, बड़े सम्मान से। And you will be able to speak without the slightest stammer, और बिना हकलाए तुम भी अच्छे से उनसे बात करने योग्य बन जाओगी। अंडरस्टैंड, समझी? नाउ गो होम, अब घर जाओ। And come back early tomorrow morning, और कल सुबह जल्दी आ जाना। टीचर ने ऐसा कहा उसे। देखो अब देखो क्या होता है। Bholi felt as if suddenly all the bell in the village temple were ringing. अब देखो भोली ने महसूस किया कि अचानक जो है जैसे कि सभी घंटियाँ गांव के मंदिरों की जो है घंटियाँ जो है सभी बज गई हो। And the trees in front of the school house had blossom, और गांव जितने पेड़ पौधे हैं गांव के, SCHOOL के, घरों के, उन सब में महक आ रही हो। इनटू बिग रेड फ्लावर, जैसे फूल खिल चुके हों। Her heart was throbbing with a new hope, अब उसका हृदय जो है थ्रॉबिंग कर रहा था, मतलब धड़क रहा था कि नई उम्मीद के साथ है, न्यू लाइफ और नई जीवन के साथ, मतलब उसमें एक उम्मीद जग आई। उम्मीद जगने का मतलब हो गया उसमें एक ऐसा क्रेज आ गया कि वास्तव में वो भी कुछ कुछ कर सकती है, समझ गए। तो ऐसी बात इसके अंदर है। तो देखो क्या होता है। दस द दस द ईयर्स पास, इस प्रकार साल गुजरते गए। The village become a small town, गांव जो है कस्बा बन गया। पहले तो गांव था, अब कस्बा बन गया। The little primary school become high, क्या हो गई, हाई SCHOOL बन गई, उच्च मतलब हाई SCHOOL बन गई। There were now a cinema, अब वहाँ पर एक सिनेमा घर भी आ गया। Under a tin, tin shed के अंदर सिनेमा घर चलने लग गया। And a cotton grinding mill, और कॉटन जो होता है ना, रुई की मिल जो होती है वो भी शुरू हो गई, जिसको हम कहते हैं खादी, इसको कह सकते हैं, हाँ khadi. The mail train began to stop, अब जो ट्रेन आती थी चिट्ठियाँ वाली, मेल ट्रेन भी आना शुरू हो गई। At the railway station, railway station train आना शुरू हो गई। वन नाइट, एक रात्रि, the dinner, after dinner, dinner करने के बाद, रात का भोजन करने के बाद, Ramlal said to his wife, Ramlal ने अपनी पत्नी से कहा, then shall I accept Bishambar's proposal, तो क्या मैं विशंबर का प्रस्ताव स्वीकार कर लूँ। देखो विशंबर इसमें आएगा, एक ऐसा व्यक्ति है जो बहुत उम्र में ज़्यादा बड़ा है, लेकिन वो उसे शादी करने की बात चल रही है भोली से, तो क्योंकि वो समझदार हो गई या पढ़ने लग गई, अच्छे से बोलने लगी, तो पता नहीं था, लेकिन वो पढ़ लिख रही है तो वही प्रस्ताव आ गया। Yes certainly his wife said, उसकी पत्नी कहती है हाँ बिल्कुल, हाँ मतलब एक्सेप्ट कर लीजिए। Bholi will be lucky to get such a well to do bridegroom, कहती है कि भोली बहुत ही भाग्यशाली होगी जिसको इतना इतना अच्छा, इतना समृद्धशाली दूल्हा मिलेगा। तो वो दूल्हा कैसा था देखो उसके बारे में हम देखते हैं आगे। ए बिग शॉप, जिसकी एक बड़ी दुकान है, a house of his own, खुद का घर है, and I hear several thousand of in bank, और मैंने तो ये भी सुना है कि कई हज़ारों रुपए उसके खाते में भी है। Moreover he is not asking for any dowry, और कहते हैं कि वो डोरी भी नहीं मांग रहा है। डोरी जानते हो बच्चों, दहेज होता है, किसी प्रकार के दहेज की मांग भी नहीं कर रहा है। तो देखो यहाँ पर जो बात आती है बच्चों, ये एक रूढ़िवादी परंपरा है। तो रूढ़िवादी परंपरा जो उन्होंने, लेकिन SCHOOL जब से चले हैं तो ये परंपराओं का भी अंत हुआ है, ठीक है ना। एक बार थोड़ा सा और देखते हैं, फिर मैं आपको समझाता हूँ। दैट्स राइट, बिल्कुल ठीक है। But he is not so young, किंतु वो युवा नहीं है। देखो you know, तुम जानती हो, almost the same as I am, मेरी जैसी उम्र का है, यानी वो किस उम्र का था बिशंबर बाबू, रामलाल की उम्र का था वो। एंड ही ऑल्सो लिम्स, और कैसा है, लंगड़ा भी था वो। मतलब भोली तो स्टेमर थी, लेकिन वो अब नहीं होगी, आगे देखेंगे हम लोग, क्योंकि सस्पेंस है इसके अंदर। Moreover the children from his first wife are quite grown up, जबकि उसकी पहली पत्नी के जो बच्चे थे वो भी बड़े हो चुके थे। तो ऐसी बात इसके अंदर जैसे आ रही है तो ये एक दिमाग को खटकाने वाली बात होती है। हम सोचने जाते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है ना। तो क्योंकि पढ़ ली थी तो बिशंबर बाबू को लगा कि ये शायद शादी कर ले। So what does it matter, तो क्या मामला है, बोले क्या है फर्क क्या पड़ता है इसमें। His wife reply, उसकी पत्नी कहती है फोर्टी फाइव और फोर्टी, बोले पैंतालीस से पचास में क्या फ़र्क पड़ता है। It is no great age for a man, बोले एक आदमी को ज़्यादा उम्र नहीं होती है। वी आर लकी, हम बहुत भाग्यशाली है, that he is from another village, कि वह दूसरे गांव का है, and does not know about her pock marks. देखो इन्होंने एक बात छुपा ली, उन्होंने कह तो दिया भाई हमारी पढ़ी लिखी हमारी बेटी है, किंतु और उसके पोक मार्क्स के बारे में नहीं जानता, मतलब चेचक के दाग थे ना उनके बारे में वो कुछ नहीं जानता। And her lack of sense, और उसकी लैक ऑफ सेंस ना समझी के बारे में कुछ नहीं जानता है। ये देखो शादी कर रहे हैं उससे, लेकिन उसको कुछ नहीं पता, उसने प्रपोजल रखा, उसने कह दिया और यस कर दिया उन्होंने। अब देखो क्या होता है, if we don't accept this proposal, अगर हम ये प्रस्ताव स्वीकार नहीं करते हैं, she may remain unmarried और हर लाइफ, हर लाइफ, तो वह अपने पूरे जीवन भर क्या हो जाएगी, अविवाहित ही रहेगी। तो यहाँ पर जो बात बताई गई बच्चों, वो ऐसी बात है कि वो सोच रहे हैं कि ऐसा क्या होगा, ठीक है ना। मतलब की बात यह हो जाएगी कि वो उसकी शादी नहीं, अब रिश्ता आया है तो अगर हम ठुकरा देंगे तो बाद में शादी होगी। एक माता पिता की चिंता थी, लेकिन चिंता ही ऐसी थी कि वो ये सोच रहे थे कि अपनी बेटी की शादी ऐसे आदमी से क्यों करें, लेकिन वो इसलिए कर रहे थे शायद उसकी शादी नहीं हो पाएगी, ठीक है ना। तो बच्चों देखो यहाँ तक हमने पढ़ा है, अभी जो है ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, हो जाएगा, थोड़ा सा और पढ़ा देता हूँ मैं अभी, देखिए, ठीक है ना। तो देखो आगे क्या होता है, but yes but I wonder what Bholi will say. अब देखो पिता तो पिता होता है, वो क्या बोल रहा है, किंतु मैं सोच रहा हूँ कि भोली क्या कहेगी इसके बारे में, कि भोली जो बोलेगी उसके बारे में सोच रहा हूँ। तो वो क्या कहते हैं, what will the witless one say, वो मूर्ख क्या कहेगी, बुद्धिहीन, विटलेस बुद्धिहीन क्या कहेगी, she is a like dumb cow, वह तो गूंगी गाय के समान है। अपनी बेटी भोली के बारे में बोल रही है, जिसका नाम क्या था, सुलेखा, शाबाश। Maybe you are right muttered Ramlal. Ramlal कह रहा है कि हो सकता है तू सही कहती है कि वो तो गूंगी गाय है, कुछ नहीं बोलती है। In the other corner of the courtyard, अब देखो बात आ रही है यहाँ पर, उसी घर के आंगन के एक कोने में Bholi lay awake on her cot, Bholi अपनी चारपाई पर लेटी हुई थी, listening her parents whispered conversation, अपने माता पिता की जो धीरे धीरे कानाफूसी हो रही थी, जो बात कर रहे थे, उन सबको क्या कर रही थी, वो सुन रही थी। कहने का मतलब ये आ गया, भोली को इन सब के बारे में पता लग चुका था कि मेरे माता पिता जो मेरी शादी की बात कर रहे हैं और ऐसा कोई आदमी है। देखो यहीं तक पढ़ेंगे इसको हम।
जो जिसका नाम विशंभरनाथ है, और विशंभरनाथ ऐसा व्यक्ति है जो लंगड़ा है और पहले शादी हो रखी है उसकी, पहले से उसके बच्चे हैं, फिर भी वो बेचारी कुछ नहीं बोलेगी। आगे जब हम चैप्टर देखेंगे बच्चों, सस्पेंस है, आप जो है चैप्टर को यहीं तक उसके वर्ड मीनिंग जो है तैयार कर लीजिए। हमने जो अभी पढ़ा है उसमें यही देखा है कि वो SCHOOL गई, SCHOOL में टीचर ने उसको एंकरेज किया और वो बोलना सीख गई। गाँव के अंदर जो है गांव था वो स्मॉल टाउन बन गया, सिनेमा घर उसमें आ गया, मिल वगैरह जो उन वो वो वहाँ पर एस्टेब्लिश हो गई, स्थापना हो गई उनकी, और गांव में बहुत ज़्यादा विकास हो गया। और विकास होने के साथ साथ जो है वहाँ पर समझ भी आई लोगों के अंदर, और समझ जो आएगी जैसी आएगी उसको हम आगे भी देखेंगे। और भोली के पिताजी जो है भोली के बारे में बात कर रहे हैं अपनी वाइफ से, जो विशंभरनाथ का प्रपोजल आया हुआ है, प्रपोजल की स्वीकार करने की बात चल रही है, और दोनों आपस में बातें करते हैं कि वो तो बूढ़ा सा आदमी है, तो उसकी पत्नी कहती है क्या हो गया, तो कि अपनी बेटी के बारे में कुछ नहीं पता, उसके पॉक्स मार्क्स के बारे में, लैक ऑफ सेंस के बारे में कुछ नहीं मालूम, ये अच्छा है कि दूसरे गांव का है। तो ऐसे ऐसे सोच करके वो चिंतित भी हो रहे हैं कि अपनी बेटी की शादी उससे हो जाएगी। और जो है फिर भोली ने ये सब सुन लिया। अब उसके बाद क्या होगा बच्चों, उसको हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक बच्चों गुड डे, गुड बाय।